Hey viewers, welcome back to your own channel Target Bullseye. आज जिस शेयर के बारे में बात करने वाले हैं वो है small cap share and multifold return रहे हैं इसके। जैसा कि आपको यहाँ सीधा सीधा रिटर्न्स में नंबर्स भी नजर आ रहे होंगे, काफ़ी अच्छे हमें दिख रहे हैं। जैसे कि थ्री इयर्स की बात करें 262% तक का रिटर्न रहा है, टू इयर्स में आपको 220% तक का रिटर्न देखने को मिल रहा है। बात करें अगर थोड़े छोटे टाइम फ्रेम में तो आपको ये जो शेयर है काफ़ी बुलिश, आप कह सकते हैं कि बुलिश ट्रेंड में जाता हुआ दिखा है एंड आपको यहीं पे अपॉर्चुनिटी मिलेगी अच्छी खासी, जहां से आप अगर इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आगे जाके आपको काफ़ी बेहतर रिटर्न मिलने वाले हैं। एनालिस्ट भी यहाँ पे आपको 57% की बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं, तो आप चाहें तो उसी हिसाब से अपनी जो इन्वेस्टमेंट है वो आप कर सकते हैं। बट बिफोर इन्वेस्टिंग अपनी जो भी एनालिसिस है, अपना जो भी रिसर्च है वो करना बहुत ज़रूरी है और साथ ही साथ अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कनेक्ट करना चाहिए। इसके सेल्स ग्रोथ परसेंटेज के नंबर पे आप नज़र डालेंगे तो आपको ये नंबर्स भी जो हैं वो काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। फाइव इयर्स में थर्टीन परसेंट है, उसके बाद थ्री इयर्स में आपको जंप मिला है और वन ईयर की बात करें तो यहाँ पे भले ही आपको डिप देखने को मिल रहा है बट फिर भी इनके जो सेल्स ग्रोथ परसेंटेज रहे हैं वो अच्छे ही नज़र आ रहे हैं। प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की बात करें तो यहाँ आपको बेहतर से बेहतरीन परसेंटेज नज़र आएंगे, जैसे कि फाइव ईयर्स में आपको थर्टी सिक्स परसेंट है, थ्री इयर्स की बात करें forty six percent and one year में आप देख सकते हैं कितनी, कितने अच्छे तरीके से कितना बेहतरीन आपको जो है वो नंबर्स नज़र आ रहा है वन सेवेंटी फोर परसेंट के आसपास का। आरओई की बात करें तो आरओई हमें धीरे धीरे करके अच्छे नंबर्स आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं। जैसे कि आप देखेंगे पाँच साल और एक साल के बीच के कंपैरिजन देखें तो कहाँ पिछले पाँच साल में ऑलमोस्ट नाइनटीन परसेंट के आसपास था, बट एक साल के नंबर्स देखते तो लगभग आप देखेंगे ट्वेंटी सेवन परसेंट के लगभग पहुंच चुका है। आरओसी के नंबर्स भी बात करें तो आरओसी के नंबर्स भी आपको ऐसे ही पिछले पाँच साल के मुकाबले इस एक साल में आपको बढ़े हुए दिख रहे हैं। सिक्सटीन परसेंट या सेवनटीन परसेंट से हम कह सकते हैं कि बाईस से तेईस परसेंट तक पहुंच गए हैं। बात करें अगर डेट इक्विटी की तो यहाँ पे आपको पॉइंट फोर नाइन नज़र आ रहा होगा। ऑलमोस्ट ये कंपनी जो है वो डेट फ्री कैटेगरी में फॉल डाउन होती है। अब हम कंपनी के बारे में बात करते हैं तो कंपनी जो है वो है ग्रैनुअल्स। जो ग्रैनुअल्स कंपनी है ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है और ये हेडक्वार्टर मतलब that means इनका जो हेडक्वार्टर है वो हैदराबाद में है। इनका बिजनेस जो मेनली है वो है APIs, that means active pharmaceutical ingredients, F P P F Is, that means pharmaceutical formulation intermediates and finished dosage. बात करें इनके टीम स्ट्रेंथ की तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 2165 पीपल हैं इनके टीम में, एट मैन्युफैक्चरिंग साइट्स हैं इनके, 75 प्लस कंट्रीज में इनकी प्रेजेंस रही है और ये वर्ल्ड लार्जेस्ट एफपीआई फैसिलिटी इनके पास अवेलेबल है। That means FPI, that means pharmaceutical formulation intermediates. तो ये वर्ल्ड लार्जेस्ट एफपीआई फैसिलिटी इनके पास आपको देखने को मिल रही है।
अब इनके फाइनेंशियल्स के नंबर्स भी देख लेते हैं। यहाँ पे आपको सारे नंबर्स जो हैं वो करोड़ में नजर आएंगे। बात करेंगे हम चार साल के नंबर्स की, मार्च 2018 से लेके मार्च 2021 तक की। बात करें अगर इनके सेल्स के नंबर्स तो यहाँ आप देखेंगे हर साल दर साल आपको नंबर्स काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ते हुए दिखे हैं। That means इनके सेल्स में हमें ग्रोथ नज़र आ रहा है। कहाँ 2018 में 1685 करोड़ तक का इनका सेल्स जनरेट हुआ था, बट मार्च 2021 की बात करें 3238 करोड़ तक का जो है सेल्स जनरेट हुआ है। बात करें अगर पिछले क्वार्टर, पिछले जो ईयर से कंपेयर करने की, तो यहाँ पे अगर परसेंटेज चेंज देखते हैं that means 2599 crore जो इनका बिजनेस या सेल्स जनरेट हुआ था और इस साल जो अच्छा खासा जनरेट हुआ है उसमें परसेंटेज चेंज जो हुए हैं वो हुए हैं 24% के आसपास। तो ऑलमोस्ट वन फोर्थ आप यहाँ पे देख सकते हैं नंबर्स जो नज़र आ रहे हैं आपको। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट आप देखेंगे 133 करोड़ से लेकर के five, five hundred and forty nine crore तक का जंप नज़र आ रहा है। मार्च 2020 और इस साल के हम अगर कंपैरिजन करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट 64% तक का जंप नज़र आएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो ईयर ऑन ईयर इनके रिजल्ट रहे हैं या ईयर ऑन ईयर जो परफॉर्मेंस रहे वो काफ़ी बेहतर नज़र आ रहे हैं। सेल्स इनके 24% जंप है एंड बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो 64% के जंप नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे बात करते हैं इनके जो क्वार्टर्स, क्वार्टर के रिजल्ट रहे हैं उसके बा-, उसके बारे में देखेंगे। यहाँ पे हम चार क्वार्टर के नंबर्स जून 20 से लेके मार्च 21 तक के सेल्स की नंबर, सेल्स के बारे में पहले बात करेंगे और यहाँ भी जो नंबर्स हैं वो आपको करोड़ में देखने को मिलेंगे। 736 करोड़ का इनका जनरेट हुआ था 2020 में। उसके बाद अगर बात करें तो आपको बढ़ते हुए दिखे हैं बेशक नंबर्स, बट दिसंबर 20 की बात करें आपको यहाँ पे घटते हुए दिखे हैं। अगेन मार्च 21 में भी आपको यहाँ पे नंबर्स जो है वो घटते हुए दिख रहे हैं। That means इनके सेल्स में हर क्वार्टर टू क्वार्टर आपको गिरावट देखने को मिली है टिल फ्रॉम दिसंबर 20 से लेके अभी तक में। अब बात करते हैं अगर दिसंबर 20 और मार्च 21 के बीच के डिफरेंस की, तो यहाँ पे आपको माइनस फाइव परसेंट का आप देख सकते हैं डिप नज़र आ रहा है। नेट प्रॉफिट के नंबर्स के बारे में बात करें तो नेट प्रॉफिट 111 करोड़ का जनरेट हुआ था जून 20 में, उसके बाद 164 करोड़ और उसके बाद आपको अगेन यहाँ पे सेम सेल्स जैसे ही आपको यहाँ पे भी नंबर्स घटते हुए दिखे हैं, जैसे कि दिसंबर 20 में 147 करोड़ एंड then 128 crore. अब अगर बात करें इन दो क्वार्टर के बीच के डिफरेंस की तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट 13% तक का डिक्लाइन नज़र आ रहा है। तो जहाँ कंपनी ने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है, वहीं हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर थो, थोड़ा आपको यहाँ पे निराशा हाथ लग रही है और यहाँ पे थोड़े इनमें जो नंबर्स हैं वो आपको डिक्लाइन में नज़र आ रहे हैं।
अब बात करें अगर इनके जो प्रमोटर्स की होल्डिंग्स है या जितने भी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न जो रहे हैं आज तक के अभी क्वार्टरली बेसिस पे, तो उनके ऊपर नज़र डालें तो आप देखेंगे यहाँ जून 20 से लेके मार्च 21 तक के नंबर्स, और यहाँ पे जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो ऑलमोस्ट 42% के आसपास की होल्डिंग नज़र आ रही है। तो मेजॉरिटी ऑफ द जो होल्डिंग्स है वो प्रमोटर्स के पास ही है। एफआईआई की बात करें तो एफआईआई ने अपने जो होल्डिंग्स है उनको काफ़ी अच्छे नंबर्स में बढ़ाया था सितंबर 20 में मुकाबले जून 20 के, बट उसके बाद आपको जो नंबर्स हैं वो वापस से बढ़ते हुए दिखे थे। लेकिन मार्च 21 की बात करें तो यहाँ पे वापस से इन्होंने काफ़ी तीन परसेंट तक का यहाँ पे आपको नंबर्स जो है वो घटा हुआ दिख रहा है। बट फिर भी अगर जून 20 से कंपेयर कर रहे हैं मार्च 21 तक की, तो फिर भी आपको ऑलमोस्ट थोड़ा सा बढ़ा हुआ ही दिख रहा है, बट बीच में इन्होंने और अच्छे नंबर्स में बढ़ाए थे। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई ने भी जो अपनी होल्डिंग्स है उसको यहाँ पे कट शॉर्ट किया है मुकाबले जून 20 के, क्योंकि जून 20 में आपको 3.21 है और मार्च 21 में ऑलमोस्ट हाफ हो गया, दैट मीन्स डेढ़ परसेंट के लगभग। बट सितंबर और दिसंबर की बात करें तो सितंबर दिसंबर में और कम था इनके पास, बट इसके मुकाबले आपको यहाँ पे बढ़ा हुआ दिख रहा है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास जो होल्डिंग्स रहे हैं उनको इन्होंने पहले तो घटाया था हर क्वार्टर टू क्वार्टर, उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इस मार्च 21 में। अब बात करते हैं इसके जो कौन-कौन से म्यूचुअल फंड्स हैं जो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं करंटली। उससे पहले देखते हैं कि कंपनी के ऊपर जो प्लेज की हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको प्लेज तो नज़र आ रहा है, पिछले चार क्वार्टर में आपको सेम नंबर्स दिख रहे हैं प्लेज के, बट मार्च 20 की बात करें तो थोड़े उस टाइम पे ज़्यादा हुआ करते थे, बट इस एक साल में इन्होंने काफ़ी घटा दिया अपने जो प्लेज रहे हैं इनके ऊपर उनको। म्यूचुअल फंड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको भले ही नंबर्स छोटे मिल रहे हैं, लेकिन जो म्यूचुअल फंड्स के नाम है यहाँ पे काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं, जैसे कि यूटीआई है, एल एल एन टी है, BNP, Tata, Edelweiss and Kotak, और इनके नंबर्स आपको या परसेंटेज आपको यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे। इसके बाद इसके वैल्यूएशन के ऊपर बात करते हैं तो वैल्यूएशन में जो ईपीएस आपको नज़र आ रहा है, at least EPS should be 22, आपको यहाँ पे 22 तो दिख रहा है। इंडस्ट्री पी की बात करें तो 38 है इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी 14 है। बेशक आपको ये जो है अंडर वैल्यूड प्राइस पे देखने को मिलेगा या फिर आपको खरीदने को मिलेगा। डिलीवरेबल्स की बात करें तो आज के दिन इसमें 34% की डिलीवरी हुई है, दैट मीन्स लोग इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और लोग इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर चुके हैं। अब इनके चार्ट के ऊपर नज़र डालते हैं और चार्ट में आपको बहुत अच्छी चीज़ें नज़र आने वाली है। यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेंगे थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पे, दैट मीन्स वन वीक के टाइम फ्रेम पे हर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले अगर बात करें यहाँ, दैट मीन्स बिफोर कोविड या फिर प्री कोविड ये शेयर आपको 190 के प्राइस पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा था। उसके बाद ये 116 के प्राइस पे ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है आपको ड्यूरिंग कोविड। उसके बाद की बात करें, ऑलमोस्ट अभी एक साल पूरे भी नहीं हुए, बट उसके बावजूद भी इस शेयर ने काफ़ी अच्छा एक बुल रन दिखाया है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं यहाँ पे twenty, two hundred seventy eight percent तक का यहाँ पे जंप दिखा था। 439 के प्राइस पे ये शेयर गया है। वहाँ से उसके बाद अभी तक के टाइम में आपको प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है। बाकी जो यहाँ पे फ्लक्चुएशंस हुए हैं, जो नंबर्स आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग के बाद जो इसमें थोड़ी सी बाइंग इनिशिएट हुई है, तो वो नंबर्स जो रहे हैं वो ऐसे रहे हैं। इस चीज़ को हम थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे। और अभी जो ये शेयर है आपको 323 के प्राइस पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे हम इसलिए देख रहे हैं ताकि हमें चीज़ें जो है वो बेटर क्लियर तरीके से समझ आए और हमें आगे इसमें क्या करना है वो हमें ज़्यादा बेटर तरीके से समझ आएगी। अब बात करते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे, और यहाँ हर एक कैंडल आपके वन डे को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है। तो जैसा हम लोग बात कर रहे थे कि अभी जो शेयर है ये 323 के प्राइस पे आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि अभी इसने सारे ईएमए को, जो डे ईएमए है उसको ब्रेक करने की कोशिश में लगा हुआ है ये नीचे की तरफ, क्योंकि ये काफ़ी पहले ही जब यहाँ पे 371 के आसपास ये कारोबार करता हुआ नजर आ रहा था, उसके बाद ही जो इसमें प्रॉफिट बुकिंग आई है अच्छी खासी, तब से आप देखेंगे कि ये अपने जो भी ईएमए है उसको ब्रेक करके ये ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं किया है इसने। कोशिश में है कि अभी ये नीचे की तरफ आए, तो आने वाले दिनों में आपको अगर ये 333 को ब्रेक करता हुआ नजर आता है, 333 आप देख सकते हैं अभी के जिस इस जगह पे 333 को अगर ये ब्रेक करता है तो आपको आने वाले दिनों में और नीचे की तरफ मिल सकता है ये ये शेयर, और उसी जगह पे आप चाहें तो आप जो अपने फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए आप रेडी रह सकते हैं। अब अगर बात करते हैं कि ये जो 333 की हम लोग जो बात कर रहे हैं, तो आपको आने वाले दिनों में ये 309 तक आता हुआ दिखेगा। 309 के लिए आप चाहें तो आप रेडी रह सकते हैं। उसके बाद अगर बात करें कि अगर ये 309 को भी ब्रेक करता है तो ये आपको कहाँ पे आने वाले दिनों में मिल सकता है, तो उसकी बात करें तो जहाँ से ये अभी शेयर ये गया है दैट मीन्स 295, तो आपको यहाँ पे भी आता हुआ दिख सकता है। तो बी रेडी, जितने भी अगर आपको जो नंबर्स हमने बताया उसको आप ध्यान में रख सकते हैं, और फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए वही आपके लिए अच्छा टाइम होगा, क्योंकि उसके बाद अगर ये जाता है ऊपर की तरफ तो अभी इसको और ऊपर काफ़ी जाना है, तो उसी हिसाब से आप इसमें अभी चाहें तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, बट थोड़े-थोड़े आप आ, कह सकते हैं कि आप बहुत कम कम अमाउंट में आप धीरे-धीरे करके इसमें एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं। बात करें अगर ये ऊपर की तरफ निकलता है, जब भी यहाँ से रिवर्स मारता है तो अगर 333 के ऊपर अगर आपको क्लोजिंग दिखे, दैट मीन्स जो thirty, three hundred thirty three के आसपास आपको क्लोजिंग दिखे, तो आपको आने वाले दिनों में जो 374 है या फिर आप कह लें जो 370 से लेके 375 का जो रेंज है वहाँ तक आपको जाता हुआ दिखेगा। अदरवाइज जो प्रीवियस that mean जहाँ जहाँ से आपको ये 450 के आसपास भी दिखा था तो ये वहाँ तक भी आपको जाना जाता हुआ दिख सकता है। तो आप उसके लिए भी आप रेडी रह सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ से भी अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो तो आगे आने वाले टाइम में अच्छा खासा प्रॉफिट आपको बना के देगा और काफ़ी स्मॉल कैप शेयर है और ये भागता भी वैसे ही है। आपने देखा है कि बिफोर वन ईयर इसने काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया अपने शेयर होल्डर्स को, तो उसी हिसाब से आप चाहें तो इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं जो हमने नीचे के आपको जो सपोर्ट बताए हैं उसके बेसिस पे। तो I think आज के वीडियो में हमने इस शेयर के बारे में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। आपको कुछ लगे, कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी फिर हम आपसे मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.